अपने घर के स्वैनपाग घर के नजदीक में ऐसी ही एक बहुत अच्छी ओश्ड है तुन्सी जैसी है उसको मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था खोरपड, एलोविरा, गौारपाथा, अद्बुट है ये बहुत बहुत बीमारियों में काम आता है आप इसको भी गंबले में लगा सकते हैं, बहुत आसान है इसका लगना खोरपड का रस हमेशा इस्तेमाल किया जाता है तो उसका पत्ता काटेंगे, पत्ता काटते ही रस निकलना शुरू हो जाता है और उसको छील देंगे, तो और ज्यादा रस निकलता है ये रस इकठा करके, आप इसको कई तरीके से उप्योग कर सकते हैं सबसे बड़ा उप्योग इसका है डाइबिटीज में जिनको भी शक्कर की बीमारी है, शुगर की बीमारी है उनको ये खोरपड का रस इकठा करना और 4-5 चमच सुबह खाली पेट पीना, बहुत अध्गूत काम करता है दूसरा ये खोरपड का रस ऐसे लोगों की सबसे अच्छी दवा है जिनको नपुन सकता है, इंपोटेंसी की बीमारी जिनको बहुत है ऐसे सब लोगों को खोरपड का रस बहुत अध्गूत काम करता है आप उनके लिए भी बोल सकते हैं कि 3-4 चमच रोज सुबह इसको पीना तीसरा ये खोरपड का रस उन सब के काम आता है जिनके शरीर में फोड़े बहुत होते हैं, फुनसियां बहुत होते हैं अक्सर आपने देखा है कि गर्मियों के दिन में कई छोटे बच्चे तो ऐसे हैं जिनको हमेशा कभी यहां, कभी यहां, कभी यहां, कभी यहां, कई हर सब शरीर में फोड़े खुनसी होते रहे हैं इनके लिए भी ये कोर्पड का रस बहुत अध्गूत है बालों में अगर आपको डेंड्रफ है, खोड़ा जू मैंने कहा, इसमें कोर्पड का रस लगाएं तो बहुत अध्गूत काम करता है बाल आपके बहुत जड़ते हैं, बहुत ज़्यादा ठूपते हैं समय से पहले आपको ऐसा लगा रहा है कि बहुत ज़्यादा बाल तूप रहा है कारण आपके कुछ समझ में नहीं आ रहा, उसमें भी कोर्पड का रस बहुत अच्छा काम करता है बालों में लगाईए, एक तास के लिए छोड़ दीजे, फिर बाल धोलीजे एक हफ़ते में एक दिन भी अगर आपने लगाना शुरू किया, तो बाल तूपने आपके बन कर देगा आपको ऐसा लगता है कि बाल आपके बहुत हलके हो गए हैं, तो भी आप कोर्पड का रस उप्योग करिए, बाल एक दम अच्छे हो जाएं अगर समय से पहले दिना किसी कारण से जेनेटिक प्रॉब्लम भी नहीं है, तो भी किसी को बाल अगर सफेद हो रहा है, उनको बोलिया कि कोर्पड का रस लगाएं, बाल एक दम काले करते हैं इसी कोर्पड के रस से शरीर के अंग का कोई भी हिस्सा जो सड़ गया है, बहुत खराब एक बीमारी है, जिसको अंग्रेजी में गैंग्रीन कहते हैं गैंग्रीन, और अलोपैथी के किसी भी डॉक्टर के पास इसका कोई गाजी है, गैंग्रीन का अगर कोई भी बीमारी आ गया, तो अलोपैथी का डॉक्टर एक ही बात आपको बुलेगा कि शरीर का ये अंग काट के निकाल दो, ये सड़ा हुआ शरीर का अंग फिर से ठीक करने की ताकत दुनिया में जिस आउशत में हैं, तो ये ये कोरपट का रस, कितना भी खराब अंग सड़ गया हो, पाउ में, हाच में, कहीं भी किसी भी हिस्से में, आप कोरपट का रस वहां लगाना शुरू कर दीजे, आठ दस दिन में आप चमतकार देखेंगे, रक्त में अमलता बढ़ देखेंगे, और रक्त की अमलता बढ़ने से क्या बीमारियां होती हैं, चर्म रोग सबसे जादा आते हैं, सुराइसिस नाम का एक चर्म रोग है, इग्जीमा नाम का एक चर्म रोग है, ये सारे के सारे चर्म रोग रक्त की अमलता बढ़ने से आत में तो काम आता ही है चर्म रोग है तो उसको बाहर से लगा भी सकते हैं तेल की तरह उसकी मालिश भी सकते हैं ऑर जल्दि थीख कर दे मिसी कोर्पट के रस्टे आपके शरीर का अंदर के कर्यों ठीक होते प bean लिए उहान लुद संतों पैट में घाव हो गया द्थ दिम्हाय को फिर न जनल से कुप्षेंट हैं जिनको अलसर है जो और पेशनटह मैं दिने भूल इसका उत्यों कर कर देखा है कंसे कम 50ा प्रेवैं मारियों इसके बहुत अच्छी इसलिए आप अपने स्वेंपाग घर के नजदीक में एक गमले में जरूर इस कोर्पट को लगाते रखिए यह बहुत काम आता है और एक आखरी विमारी इसकी और बता देता हूं बच्चों से लेकर भणों तक कान में कभी भी दर्द हो जाए कितना भी तेज दर्द हो कान मे आप कोर्पट की रसकी एक ठीम डाल दीजे कान में पांच मिनद में ही दर्द बंद फ़बे करें कीमिनद लगते हैं कि यह बंदो लेंगे तर्द ऊपर दृब इस लिश्ए कोर्पट का और कई जगे उप karate AJएआ अगयोग होता है आपके मुह से बहुत बास आती है स्जड़ा उठते ही आपको ऐसा लगता है कि मुह से बद्बु आ रहे हैं आप Corderd के रज़कों मुह में मालिश करें मुह मिसे मतलब मसूनओं पे मालिश करें उसके बाद कुल्यिक लीज एज़ों तो मुह से बास आना बत कराझा अगर आपके मसुलों से खून आता है पायरिया नाम का रोग अक्सरमारे दातों से खून आता है तो कोर्पर्ट के रहें नत हैं सबसे जादा भारत नहीं होता है कि अगर इस कोर्पट का कोई बिजनिस करें तो एक ही साही में कोटी पती हो सकता है कि इस कोर्पट का रस अमेरिका में एक हजार रुपर लीटर बिखता है गाय के तूप से मेहना है गाय का तूप बिटता है 100-200-200 रुपर लीटर घुर्पट कर अजार रुपर लीटर चलता है और ये इतना मेहना क्यों बिटता है क्योंकि दुनिया के दूसरे देश्वान ये ज्यादा होता नहीं कि इसकी डिमांड बहुत है जितनी भी कॉस्मेटिक्स इंडस्ट्रीज हैं कॉस्मेटिक्स के सामान बनने वाली कंपनिया सब को यह चाहिए अमेरिका और यूरोप में सबसे जादा इसकी बांग है लेकिन वहां उपन होने ही पाता जादा जादा यह भारत में होता तो अगर आपके वास थोड़ा खेत ह है चित है तो किनारे किनारे खूर पत लगा दीजिये इसको पानी नहीं देना पड़ता इसको खनम है देना पड़ता जादा है काट चाहिए रस निकालते जाइए हमोने साथ इसके दो फाइदे होते हैं अगर शेट के चारो तरफ आप ये खोर पड़ लगा दें चारो बाजू में तो उस उस पूरे शेट में कोई भी जन्तु नहीं आता तो जन्तु नहीं तक औशदी की जरूरत नहीं और खोर पड़ बड़ा होने के बाद हजार रुपए लीडर का भाव देता है इसको आप रस के रूपना भी बेच सकते हैं डायरिक भी बेच सकते हैं जी रस कैसे निकलता है इसका रस निकालने के लिए बहुत छोटी सी मशीन आती है वो मशीन आप अपने घर लगा सकते हैं मशीन से रस निकल सकता है और मशीन नहीं लगाना हो तो हाट से भी रस निकलाता है निकालने का तरीका मैंने बता है इसका पत्ता कातना फिर इसको चाफू से छेलना फिर छोटे-छोटे पीस उसके करना और उसको इसमेश कर के रस मेने लेलात भी जो ही मिकसर में निक लाटा उस पो इसको आप जरूर कि अपने घर में है त्थि और आगे उच्छी कि माहित देता हूं जी उसका रसक कोई drei mess fines में एक बरस जो बरă्थ गरसा बरस वीस बरस पचास बरस कभी भी खराब नहीं होता जैसे गंगाजन खराब कर रस कभी खराब मैं काच की बाठनी नीग कभी भी सकते डिरस कितना लेता है थीन सचार चंबड इत्ना ही परत्रयास प्रेल